Last time हमने अपना फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट किया था further trigonometry. Further trigonometry was the main topic. The first sub topic was SoCo, जिसको मैंने तुम्हें नाम बताया था कि अब मैं इसको SoCo बोलूंगा। SoCo मैं इसलिए कह रहा हूँ because there is several confusion ना। लास्ट ईयर भी का, काफ़ी कंफ्यूजन हुई थी। कुछ बच्चे समझते हैं कि वो जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में sine कॉस है वो sine rule है। कुछ बच्चे समझते हैं कि ये जो sine ऑफ ऑब्ट्यूस और अक्यूट है ये sine rule है। लेकिन sine rule is totally different. Sine rule और cosine rule हम इंशाल्लाह आगे करेंगे, लेकिन बस अभी इस तरह याद रख लो कि बेसिक Trigonometry में हमने सोका टुआ किया था। SOHCAHTOA was trigonometric ratios. Further trigonometry का जो फर्स्ट टॉपिक है that is sine and cosine of obtuse angles, जिसको हम SoCo बोलेंगे। S for sine, O for obtuse, C for cosine and O for obtuse again. तो ये SoCo हो गया। ये जो SoCo है, this SOHCO is basically a relation between an acute and obtuse angle. हमने ये देखा था कि हमने जितने triangles अब तक बेसिक Trigonometry में सॉल्व किए थे that was all acute right, acute triangle थे। उसमें उसमें एक angle 90 होता था, बाकी के जो दो angles थे वो लेस देन 90 होते थे, लेस देन 90 होते थे। तो अब हम कर रहे हैं ऑब्ट्यूस angle, तो हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इसीलिए हमें ये रिलेशन जो है वो समझना पड़ेगा, क्योंकि ऑब्ट्यूस जो triangle होता है, ऑब्ट्यूस angle triangle, उसमें we can not apply trigonometric ratio. समझ रहे हो? ऑब्ट्यूस angle में हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो तो नहीं अप्लाई कर सकते। हाँ, अक्यूट angle जो Right angled triangle है उसमें हम अप्लाई कर सकते हैं बिल्कुल। तो हमने ये रिलेशन जो है वो स्टडी किया था कि sine of any angle is equals to sine of 180 minus that angle. ठीक है, ये हमने कैसे स्टेब्लिश किया था? मैंने तुमसे ये बोला था कि अगर एक स्ट्रेट लाइन है उसमें एक angle हमें पता है छोटा वाला, तो बड़ा वाला angle हम फाइंड आउट कर सकते हैं 180 में से माइनस करके, है ना। हमने ये चीज़ जो है क्लास में देखी थी। तो मैंने आपको बोला था कि अगर उन दोनों angles का तुम sine निकालोगे ना तो वो भी एग्जैक्टली सेम आएगा। तो sine of any angle is equals to sine of 180 minus that angle. ठीक है, और हमने cosine का भी रिलेशन देख लिया था। कॉस में हमने ये देखा था कि cos of any angle is equals to negative times 180 minus that angle. अच्छा, अब तुम लोग मुझसे पूछोगे कि सर sine में तो कोई आ, मतलब यहाँ नेगेटिव साइन नहीं आ रहा, कॉस में नेगेटिव साइन आ रहा है। उसका आंसर ये है कि हमारे पास अक्यूट और ऑब्ट्यूस, ऑब्ट्यूस angle और अक्यूट angle का सम 180 होता है ना, तो इसका मतलब है कि हम जो है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट और सेकंड क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं। ठीक है, when we are talking about acute and obtuse angle, इसका मतलब होता है कि हम 180 तक जाएंगे मैक्सिमम, क्योंकि अक्यूट और ऑब्ट्यूस को प्लस करेंगे तो 180 आंसर आएगा ना, 180 से ज्यादा तो नहीं आ सकता। तो इसीलिए हम लोग फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं। तो sine जो होता है ना वो फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, इसीलिए यहाँ कोई साइन चेंज नहीं हो रहा। लेकिन cosine जो है ना वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो पॉजिटिव होता है, लेकिन सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, इसी वजह से यहाँ फॉर्मूले में माइनस का साइन है। अगर आपसे पूछा ना ये नेगेटिव का साइन क्यों आ रहा है, तो आप ये बोलोगे कि भाई सेकंड क्वाड्रेंट में cosine जो है वो वो, वो नेगेटिव होता है, इसी वजह से ये नेगेटिव साइन है।
तो हमें बस सिर्फ ये रिलेशन समझना है और इसको अप्लाई करना है बस। ये क्वाड्रेंट की चीज़ तो मैंने तुम्हें सिर्फ इसलिए बता दी कि समटाइम्स तुमसे कोई पूछ ले कि भाई यहाँ नेगेटिव क्यों आ रहा है, यहाँ पॉजिटिव क्यों नहीं आ रहा, तो आप उसको ये बोलोगे कि sine is positive in first, in first and second quadrant, तो cosine जो है ना वो सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, इसीलिए यहाँ माइनस साइन आ गया, ठीक है। तो relation is sine of any angle is equal to sine of 180 minus that angle, cosine of any angle is equal to minus cos of 180 minus that angle, ठीक है। और एनी angle का मतलब है कि ये जो है वो 180 की रेंज में होना चाहिए, क्योंकि अगर वो 180 से बड़ा हो गया तो ये नेगेटिव हो जाएगा। चलो अब ज़रा ये चीज़ हमने जो है लास्ट क्लास में स्टडी की थी, अब ज़रा इसकी एप्लीकेशन देखते हैं कि ये अप्लाई कैसे होती है। तो हमारे पास उसकी एप्लीकेशन के लिए हमारे पास एक एग्जाम्पल है from book, worked example 2, it is on page number 225, D3 की एग्जाम्पल है, ठीक है। इस एग्जाम्पल में मैं क्वेश्चन जो है ना वो रीड आउट कर देता हूँ, तुम लोग के सामने बुक है, तुम लोग बुक से भी देख सकते हो। क्वेश्चन में मुझसे कह रहा है in the figure D A B is a straight line. अब ये लैंग्वेज को समझना जो है ना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो मुझसे पहले ही मुझे इन्फॉर्मेशन उसने दी है कि this D A B, ये जो डी ए बी आपको नजर आ रहा है this is a straight line, ये स्ट्रेट लाइन है। और जब भी इस तरह की लैंग्वेज यूज हो ना D A B is a straight line, तो वो आपको ये बताने की कोशिश कर रहा है कि ये जो angle है ना ये 180 बनेगा, क्योंकि स्ट्रेट लाइन angle जो है वो 180 डिग्रीज होता है। तो ये जो ब्लैक से मैंने मार्क किया हुआ है दिस angle इज 180, ठीक है। दोबारा क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ, in the figure D A B is a straight line, angle A B C is 90 degree. इसका मतलब है कि उसने एक triangle भी मुझे बना के दिया हुआ है, ये फिगर बनी हुई है, ये triangle भी दिया हुआ है और इस triangle में एक 90 डिग्री का angle भी दिया हुआ है, ठीक है। आगे कह रहा है A B is 15 centimetre, A B 15 centimetre है, the length of side B C is 8 centimetre and the side A C is 17 centimetre. ये तीनों डायमेंशन उसने दी हुई हैं, ये उसने पूरी फिगर क्वेश्चन में बना के दी हुई है। फर्स्ट पार्ट में मुझसे कह रहा है find the value of each of the following. The first part is sine of angle D A C, ठीक है। Sine of angle D A C मुझे फाइंड आउट करना है, मुझे angle नहीं फाइंड आउट करना, मुझे उस angle का सिर्फ sine फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले मैं ये देखता हूँ कि what is this angle D A C, ये कौन सा angle है, ये अक्यूट है कि ऑब्ट्यूस है। तो मैंने जब angle डी ए सी को ट्रेस किया तो, अ, starting point is D, D से ए पे जा रहा है और फिर ए से सी पे जा रहा है। इसका मतलब है ये जो रेड से नजर आ रहा है, रेड और ब्लू से, इस वाले angle की बात कर रहा है। वो मुझसे कह रहा है कि इस angle का sine फाइंड आउट करके दिखाओ। तो अब प्रॉब्लम ये है कि ये वाला जो angle है ये तो triangle का पार्ट नहीं है, ये तो सिर्फ ऐसे ही एक angle बना हुआ है, इसको तो मुझे सॉल्व नहीं करना आता। तो मैंने क्या किया, अपना पुराना कॉन्सेप्ट यूज किया जिसमें मैं ऑब्ट्यूस angle को अक्यूट angle में कन्वर्ट करता था बाय यूजिंग SoCo. SoCo कहता है कि sine of any angle is equals to sine of 180 minus that angle. तो मैंने यही जो है वो रूल यूज किया और मैंने इसको इस तरह लिखा कि sine of angle D A C किसके बराबर होगा, sine of any angle is equals to sine 180 minus that angle. अच्छा, तो मैंने क्या किया, मैंने क्वेश्चन देखा फर्स्ट पार्ट में वो मुझसे कह रहा था sine of angle D A C find out करना है। तो sine of angle D A C कौन सा वाला angle है, ये आउटसाइड angle है जो आपको रेड और ब्लू से नजर आ रहा है, मुझे इसका sine फाइंड आउट करना है।
ठीक है। अच्छा, अब मैंने कहा कि यार since this is an obtuse angle, ये तो ऑब्ट्यूस angle है ना, यहाँ कोई triangle बन रहा है, तो मुझे तो सिर्फ triangle को सॉल्व करना आता है और वो भी Right angled triangle. तो मैंने क्या किया, मैंने ये वाला रिलेशन यूज किया SoCo का, क्योंकि SoCo कहता है कि you can convert an obtuse angle into an acute angle, क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन है ना, ये स्ट्रेट लाइन है मतलब ये टोटल angle 180 है। तो अगर मैं 180 में से ये वाला जो ब्लू और रेड angle है ये माइनस कर दूं तो क्या मुझे ये ब्लू वाला angle मिल जाएगा ना, because this is 180, this total is 180, और ये जो रेड वाला angle है अगर ये 180 में से सब्ट्रैक्ट हो जाए तो मुझे ये वाला angle मिल जाएगा। इस वाले angle का नाम क्या है, ये angle शुरू हो रहा है बी से, ए पे जा रहा है और फिर सी पे जा रहा है, तो बी ए सी ये वाला angle हो गया। तो मैंने इस, अ, रिलेशन को यूज किया और मैंने लिखा sine of angle D A C is equals to sine 180 minus angle D A C. Sine of any angle, any angle की जगह पे angle डी ए सी लिखा हुआ है, is equals to sine 180 minus that angle, that angle मतलब डी ए सी। तो ये मैंने SoCo यूज कर लिया, सो यूज कर लिया sine of obtuse angle. और फिर मुझे पता चला कि 180 माइनस angle डी ए सी किसके बराबर है, 180 minus D A C is equals to angle B A C. ये छोटे वाले angle के बराबर है ना ब्लू वाले का, तो ब्लू वाले का नाम क्या है, बी ए सी। तो मैंने इसको रिप्लेस कर दिया angle बी ए सी से। अब ये मेरे पास sine of angle B A C बन गया और ये जो angle है that is in a right angle triangle. तो मैं यहाँ trigonometric ratio अप्लाई कर सकता हूँ। साइड, अ, मैंने लेबल कर दी, ये angle था रिक्वायर्ड, इसके सामने वाली साइड opposite हो गई, ये साइड adjacent बन गई, ये साइड hypotenuse बन गई। मुझे पता है कि sine is always equals to opposite upon hypotenuse. Sine जो है वो ओ अपॉन एच के बराबर होता है, तो इस triangle में ओ किसके बराबर है, ओ 8 के बराबर है और एच जो है वो 17 के बराबर है। तो इसका मतलब है कि sine, uh, uh, sine of angle B A C जो है वो एट अपॉन सेवनटीन के बराबर आ रहा है। और सिंस मैंने ऊपर ये बात बताई थी कि sine of angle D A C हमेशा sine of angle B A C के बराबर होगा, तो इसका मतलब है कि sine of angle D A C is equals to eight upon seventeen. तो मैंने ये देखो क्या किया, मैंने क्या किया, ऑब्ट्यूस angle को पहले कन्वर्ट किया अक्यूट angle में, क्योंकि अक्यूट angle जो था वो Right angled triangle का पार्ट था और I know how to solve a right angle triangle. तो मैंने पहले SoCo यूज किया sine of ऑब्ट्यूस, और sine of ऑब्ट्यूस को यूज करके मैंने अपने angle को कन्वर्ट किया अक्यूट angle में, और फिर अक्यूट angle में जब कन्वर्ट हो गया तो मैंने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो यूज करके रिक्वायर्ड अपनी वैल्यू निकाल ली। sine इस तरह हुआ, cosine भी बिल्कुल इसी तरह होगा, क्योंकि उसने मुझे बोला है कॉस ऑफ angle डीएसी निकालो। दोबारा डीएसी मतलब ये आउटसाइड angle, तो दोबारा मुझे इस angle का cosine निकालना है। तो पहले मुझे इस angle को कन्वर्ट करना पड़ेगा अक्यूट angle में, तो I will take the help of SOHCAHTOA, SOHCAHTOA की हेल्प लूंगा। तो SoCo क्या कहता था, sine में तो कोई साइन चेंज नहीं होता था, लेकिन cosine में साइन चेंज हो जाता था, cosine में जो है वो नेगेटिव साइन आ जाता था। तो सबसे पहले मैं वो लॉ लिखता हूँ, वो, वो जो लॉ था according to that law Cos of any angle, तो यहाँ angle कौन है, DAC, तो cos of DAC is equals to negative times cos of 180 minus that angle, ठीक है। And I know that 180 minus ये जो that angle है इसको मैं रिप्लेस कर सकता हूँ angle BAC से, तो मैंने सिर्फ angle BAC से रिप्लेस किया, negative sign as it is. Now I know how to apply cos, since this is a right angle triangle, cos is always equals to adjacent upon hypotenuse. What is the adjacent side? Adjacent is 15, hypotenuse is 17, तो 15 upon 17 is your answer. और ये नेगेटिव साइन जो है इसके साथ चलेगा, तो मैंने जो है वो cos of angle DAC भी फाइंड आउट कर लिया। Sine में हमारे पास हमेशा साइन चेंज नहीं होता, पॉजिटिव ही रहता है, और cosine में हमारे पास साइन चेंज हो जाता है। ये बुक वाली, इसको मैं एक बार फिर रिवाइज करवा देता हूँ जल्दी से। वर्क एग्जाम्पल 2 में हमें जो है वो, अ, the figure was already there. Figure में उसने हमें जो है वो एक Right angled triangle बना के दिया हुआ है, और, अ, Right angled triangle में उसने जो है वो, अ, हमें ये फाइंड आउट करने के लिए बोला है sine of angle DAC। तो जब मैंने angle DAC को ट्रेस किया तो angle DAC was this angle, ये जो आपको रेड और ब्लू से नजर आ रहा है, तो ये बेसिकली ऑब्ट्यूस angle है, triangle के बाहर का angle है। और उसने मुझे क्वेश्चन में बताया था कि DAB is a straight line, ये जो DAB है ना ये स्ट्रेट लाइन है, तो इसका मतलब है कि मैं इस ऑब्ट्यूस angle को इस अक्यूट angle में कन्वर्ट कर सकता हूँ बाय यूजिंग द रूल। वो जो SoCo जिसको मैंने नाम बताया था, SoCo जो रूल था sine of obtuse और cosine of obtuse वाला जो टॉपिक था, उसमें हमने एक रूल स्टडी किया था कि sine of any angle is equal to sine of 180 minus that angle. तो अकॉर्डिंग टू दिस रूल मैं इस ऑब्ट्यूस angle को अक्यूट में कन्वर्ट कर सकता हूँ। कैसे? I know that this 180 minus angle B, uh, ये DAC, ये this complete angle is 180. अगर मैं इसमें से ये रेड वाला angle माइनस कर दूं तो I can get this angle, ये छोटा वाला angle मुझे मिल जाएगा। इस छोटे वाले angle का नाम क्या है? इसका नाम है BAC, ठीक है। तो मैंने क्या किया, इसको रिप्लेस किया BAC से। अब ये वाला जो angle BAC है, it is a part of a right angle triangle, और since it is a part of right angle triangle, I can apply the trigonometric ratios on it, and I know that sine is uh, equals to opposite upon hypotenuse. तो यहाँ opposite साइड जो थी वो 8 थी, क्योंकि angle के सामने वाली साइड opposite होती है, तो this side is 8 and the, uh, hypotenuse is 17. ये जो 17, 15 और 8 है, it was already mention in the question, ये क्वेश्चन में मेंशन थी। तो मैंने सिर्फ trigonometric ratios यूज किए, opposite की जगह पे 8 लिखा, hypotenuse की जगह 17 लिखा। ये मेरे फर्स्ट पार्ट का आंसर हो गया। सेकंड पार्ट में उसने मुझे बोला था cos of angle DAC, ठीक है, cos of angle DAC find out करने के लिए बोला। Again this DAC is an obtuse angle, तो I have to convert this obtuse angle into an acute angle. तो मेरे पास रिलेशन है, बिल्कुल है, क्या रिलेशन था cosine का? Cosine of any angle is equals to minus cos of 180 minus that angle, ठीक है ना। तो अब जो है वो angle डी ए सी था मेरे पास, तो मैंने जो है वो 180 में से डी ए सी को सब्ट्रैक्ट किया, 180 minus D A C will is equals to angle B A C, तो मैंने बी ए सी को रिप्लेस किया, cosine adjacent अपॉन hypotenuse के बराबर होता है, adjacent 15 होता है, hypotenuse 17, तो 15 अपॉन 17 आंसर आ गया। Don't forget to mark this negative sign, क्योंकि आपको पता है cosine में नेगेटिव साइन आता है। पार्ट सी देख लेते हैं। पार्ट सी में उसने मुझे बोला tan of angle A C B. अब तुम पार्ट सी देखोगे, बोलोगे सर आपने तो sine और cosine के जो है रिलेशन बताए, टेन का तो बताया ही नहीं है। तो पहले ये देखते हैं किस angle की बात कर रहा है। ये ए सी बी की बात कर रहा है, तो ए से स्टार्ट हो रहा है, सी पे जा रहा है and then coming to B. इसका मतलब है ये अक्यूट angle की बात कर रहा है, तो इसमें तो कन्वर्ट करने की जरूरत ही नहीं है, तो डायरेक्ट अक्यूट angle है। अक्यूट angle का triangle मैंने बना दिया, Right angled triangle है, तो Right angled triangle में ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो अप्लाई होगा सीधा सीधा। अ, ये वाला angle फाइंड आउट करना है, इसके सामने वाली साइड opposite, ये 90 degree है, इसके सामने वाली side hypotenuse and this side is adjacent. I know that 10 is opposite upon adjacent, O upon A, opposite side is 15, adjacent is 8, so 15 upon 8 is my answer. Since this is an improper fraction, इसको कन्वर्ट कर लो मिक्स नंबर में डिवाइड करके। 15 को जब 8 से डिवाइड करोगे तो you will get one whole number 7 upon 8। इसको डेसिमल में भी लिख सकते हैं, इसको मिक्स नंबर में भी लिख सकते हैं। तो यहाँ कन्वर्ट करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। तो वो आपको इसी तरह का क्वेश्चन देगा, sine and cosine में you have to convert the angle by using the relation, और टेन में तो वो आपसे डायरेक्ट अक्यूट angle पूछ लेगा, तो acute angle is a part of a right angle triangle, तो यहाँ डायरेक्ट ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो यूज कर ली। तो बेसिकली हम यहाँ दो काम कर रहे हैं, first we are applying SoCo and then we are applying trigonometric जो रेशियोज है सोका टू वो अप्लाई कर रहे हैं।